ओम शांति। 20 जून 2021 की अव्यक्त मुरली से Homework. आज की अव्यक्त मुरली है, हिम्मत का पहला कदम समर्पणता। आज संडे है, संडे is Sunday. आज हम दृढ़ संकल्प करेंगे बाप दादा से जो स्नेह प्राप्त हुआ है, जो हमें अविनाशी खजाने मिले हैं, शक्तिशाली पालना मिली है, उसका रिटर्न देंगे। सर्व रूप से और सर्व संबंधों से बाप पर समर्पण होंगे। ये संकल्प आज सारा दिन रखेंगे, अर्थात बाप समान बनेंगे, लक्ष्य और लक्षण समान होंगे, इस बात पर ध्यान देंगे। तो आज की सारी मुरली में बाबा ने, शिव बाबा ने ब्रह्मा बाबा की सारी जीवन कहानी बताई है, अर्थात ब्रह्मा बाबा की विशेषताएं बताई हैं। तो आज की मुरली से हम धारणा के लिए बात आज का पॉइंट लेंगे कि ब्रह्मा बाप समान मुझे भी बेफिक्र बादशाह बनना है। तो ब्रह्मा बाबा बेफिक्र बादशाह क्यों थे? क्योंकि बाबा ने अपनी बुद्धि का समर्पण किया था। तो चेक करें कि देह भान की बुद्धि, अभिमान की बुद्धि, मैंपन की बुद्धि को मैंने समर्पण किया है। क्योंकि बुद्धि का समर्पण करने से मन और बुद्धि निर्मल, शीतल और सुखदाई हो जाते हैं। बुद्धि पर बोझ नहीं रहता, बुद्धि हल्की रहती है और चेहरे पर सदा ही बेफिक्र बादशाह के चिन्ह स्पष्ट दिखाई देते हैं। तो ये विशेषता ब्रह्मा बाबा में थी। अपने में चेक करेंगे क्या मैं भी ऐसा हूँ। दूसरी विशेषता ब्रह्मा बाबा में थी अचल अडोल निश्चिंत रहने की। तो अचल अडोल निश्चिंत हर परिस्थिति में रहे, कैसे भी परिस्थिति आ जाए, तो ब्रह्मा बाबा को ये सदा ही याद रहता था कि ये समर्थ संकल्प रहता था, मेरा रक्षक कौन? शिव बाबा रक्षक है। और बाबा पर निश्चय था, एक बल एक भरोसा था। जब ये यज्ञ में बताते हैं कि खाने के लिए कुछ नहीं था, तो ग्यारह बजे तक भी कुछ नहीं था, लेकिन बाबा को कोई भी फिक्र नहीं था, संकल्प में भी टेंशन नहीं थी। उसका कारण था कि ये शिव बाबा के बच्चे हैं, जिम्मेवार शिव बाबा है, मैं भी बाबा का बच्चा हूँ, तो इसलिए इतना निश्चिंत और इतना निश्चय क्या मुझे भी है।
आजकल भी हर हर टाइप की परिस्थितियां आ रही हैं, धन की आ रही है, शरीर की आ रही है, बहुत सारी बातें हो रही हैं, तो मैं कितना निश्चिंत रहता हूँ, इस पर अटेंशन देना है। तीसरा, मन में संकल्प रखना है, जैसे ब्रह्मा बाबा रखते थे, सदा सबको आगे बढ़ाने का, कोई कैसा भी हो ये आगे बढ़े, इसका शुभ चिंतक रखना है। तो ब्रह्मा बाबा भी मन मना भव की स्थिति से सदा सिद्धि स्वरूप रहते थे, तो मुझे भी मन मना भव की स्थिति में रहना है, दूसरों के लिए शुभ चिंतक बनना है, सब आगे बढ़े ये संकल्प रखना है। और वाणी में मधुरता लानी है और युक्ति युक्त बोल से दूसरों को आगे बढ़ाना है और वृत्ति में सबके प्रति कल्याण रखना है और जो भी संबंध में आए उसमें इतना रूहानी प्यार देना है, अपनेपन की फीलिंग देनी है। तो बाबा में भी ये विशेषता थी, इस विशेषता को स्वयं में धारण करना है। तो इसी तरह इन बातों को Aaj ki Murli se हम धारणा में लेंगे, फॉलो फादर करेंगे तो बाप समान बन जाएंगे। ओम शांति।